कलास नर्शरी, सब्जेक्ट, मैथ, काउंट, एंड राइट, काइरेक्ट, नमबर, गिनो और लिखो सही नमबर को, ठीक है, तो मग कितने हैं, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो 3, 6, जा, 3, 6, जा क्या होता है, एट, टीन, क्या लिखेंगे यहाँ, अब देखो, यह बोतल है, छोटा-छोटा बोतल है, तो चार लाइन में है, और पॉंच पॉंच करके है, तो फोर को फाइब बार, फाइब को फोर बार बोल देंगे, कितना आएगा, तो फिप, फाइब, फाइब फोर जा, क्वेंटी, अब देखिए, नेक्स्ट, यह पियर है, पियर है, तो यह कितने है, चार, चार, आठ, तीन, ग्यारा, तो इलेवन लिखेंगे, तीक है, अब देखिए, नेक्स्ट कोस्टन है, राइट, वाट कम्स जस्ट बिफोर, इसमें फिप्टीन के पहले क्या होगा, तो फोर्टीन, इसमें टुएल्ब के पहले क्या होगा, इलेवन, शिक्स्टीन के पहले क्या होगा, फिप्टीन, ट्वेंटी के पहले क्या होगा, नाइन्टीन, आब नेक्स्ट देखिए, थर्टीन के पहले क्या होगा, तो फिप्टीन, थर्टीन के पहले क्या होगा, टुएल्ब, तो फिप्टीन, तीक है, अब नेक्स्ट कोस्टेन आप देखेंगे, write what comes just after मतलब लीखो तुरत बाद की संख्यात 11 के बाद क्या होता है 12 13 के बाद 14 17 के बाद 18 फिर next देखिए क्या है 14 के बाद 15 16 के बाद 16 12 के बाद 13 अब next देखिए ये between नमबर है तो between नमबर जैसे 15 है तो 16 यहाँ भरेंगे जैसे 18 है तो यहाँ 19 भरेंगे 13 है तो 14 भरेंगे अब 11 है तो 12 भरेंगे 14 है तो 15 भरेंगे 17 है तो 18 भरेंगे तेंक यू ये नर्सरी किलास के लिए math subject से दिया गया question answer है